हेलो दोस्तों, Steno Help PP में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, parliamentry reporter की सीरीज में आज एक और नया डिक्टेशन, जिसमें हम आपको 160 शब्द प्रति मिनट की गति से डिक्टेशन दे रहे हैं 10 मिनट के लिए। दोस्तों, आप सब जानते हैं, हमने आपको पहले ही बताया है कि हम आपको स्टार्टिंग के चार दिनों में अलग अलग एक स्पीड में देंगे। जैसे हमने इस वीक में 110 की बात करी, अगली वीक में हम 120 में जाएंगे, जो आपकी तैयारी को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाएगा। हमारा मूल उद्देश्य है कि सभी अपनी स्पीड को 120 तक पहुंचा सकें, सॉरी 160 तक पहुंचा सके, इसलिए यह प्रयास किया जा रहा है। आज का जो डिक्टेशन है वो 160 शब्द प्रति मिनट की गति से होगा। ठीक तीन सेकंड के बाद अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। 160 शब्द प्रति मिनट की गति से डिक्टेशन तीन सेकंड के बाद। रेडी स्टार्ट। उपाध्यक्ष महोदय, कुछ समय से इस देश में जो दंगे चल रहे हैं, जो लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, उन पर आज इस सदन में चर्चा चल रही है। इस महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा होनी आवश्यक भी है। इस संबंध में मैं आप सभी सदस्यों से निवेदन करना चाहता हूं कि चर्चा करने के साथ साथ हमें यह भी सोचना चाहिए कि इस प्रकार के दंगों को समय पर किस तरह से रोका जा सकता है ताकि स्थिति अधिक खराब ना होने पाए। मेरे कुछ माननीय सदस्यों ने बहुत से सुझाव भी दिए हैं। इस प्रकार के दंगे इस देश में पहले भी हुए हैं, लेकिन कुछ वर्षों से इस देश में जो दंगे हो रहे हैं उनमें कुछ ऐसी घटनाएं हुई हैं जिससे सारा सिर श्रम से झुक जाता है। पहले जो दंगे होते थे वे एक या दो दिन तक चलते थे, उन पर सरकार द्वारा नियंत्रण कर लिया जाता था। उसके बाद चाहे वे हिंदू हों, चाहे वह मुसलमान हो, या चाहे किसी भी अन्य धर्म के हों, सब आपस में एक अच्छा वातावरण बना लेते थे। अब जो घटनाएं हो रही हैं वे महीनों तक चलती हैं, सरकार भी उन पर शीघ्र नियंत्रण नहीं पा रही है। परिणाम यह होता है कि उन दंगों का प्रभाव कई वर्षों तक जनता के मन पर जम जाता है, देश का सारा वातावरण खराब हो जाता है और कानून व व्यवस्था की स्थिति भी खराब हो जाती है। इसके पीछे कारण जो भी हों उन पर हमें विस्तार से विचार करना चाहिए और ऐसा हल निकालना चाहिए जिससे भविष्य में हर तरह के दंगे इस देश में ना होने पाए तथा देश की जनता शांतिपूर्वक जीवन बिता सके। अध्यक्ष महोदय, सरकार का जो सबसे पहला काम है वह यह है कि समय समय पर अनेक स्थानों में जो दंगे होते हैं उनके पीछे क्या कारण है इसका पता लगाया जाए।
सभी पक्षों के सदस्यों ने इस सदन में एक दूसरे पर अनेक आरोप लगाए हैं। मैं भी कुछ आरोपों से सहमत हूँ, लेकिन एक दूसरे पर आरोप लगाने से स्थिति सुधर नहीं सकेगी। अगर हम लोग इस तरह के दंगों को हमेशा के लिए रोकना चाहते हैं तो हमें सभी धर्मों के बच्चों को ऐसी शिक्षा देनी होगी जिससे उनके दिलों में एक दूसरे के प्रति जो गलत भावनाएँ जन्म लेती हैं वे हमेशा के लिए मिट जाएँ। उपाध्यक्ष महोदय, यह जो बिल हमारे सामने है वह जिस रूप में हमारे सामने लाया गया है उससे यह मालूम नहीं होता है कि जो बुराइयाँ पिछले आम चुनावों में देखी गई उनका कोई हल निकले और सक्रिय रूप से चुनाव कराने की कोई एक योजना बन सके, ऐसा हमको मालूम नहीं होता। इसलिए कई बुराइयाँ जो पिछले आम चुनावों में हमारे सामने आई हैं उनको दूर करने का कोई प्रयास नहीं हुआ। हमें इसके कई ऐसे ऐसी हैं जिनको ठीक किया जा सकता था। जब इस तरह का बिल हमारे सामने आया है, जब किसी चीज़ को बदला जाना है तो उसके बारे में अच्छी तरह से सोच समझ कर सभी आवश्यक परिवर्तन कर लिए जाते हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि कुछ जल्दी में एक दो परिवर्तन करने के लिए यह बिल हमारे सामने लाया गया है। मैं यह कहना चाहूँगा कि हिंदुस्तान में जिस ढंग से आम चुनाव कराए जाते हैं उससे हम इस देश में प्रजातंत्र कायम रख सकेंगे, यह नहीं माना जा सकता। अगर हम आप ऐसा मानते हैं तो सिर्फ यह कहना पड़ेगा कि एक भ्रम में हम लोग हैं। जैसा कि कल यहाँ पर कहा गया, बड़े पैसे का चलन इन आम चुनावों में होता है, उसको रोकने की कोशिश होनी चाहिए। हमने यहाँ पर एक सुझाव दिया था कि आम चुनाव में किसी भी तरह से तीन लाख रुपए से ज़्यादा खर्च ना हो, इस तरह का नियम होना चाहिए था और वह इस बिल में लाया जा सकता था, लेकिन ऐसी कोई कोशिश नहीं हुई। इससे कुछ जो बताया गया वह सिर्फ उम्मीदवार की ओर से जो खर्चा होगा उसके बारे में बताया गया था। उसकी पार्टी या उसके दोस्त या ठेकेदार या लाभ उठाने वाले बड़े व्यापारी उसके लिए खर्च करें तो उसके लिए कोई रोक नहीं। इस प्रकार करोड़ों रुपए खर्च किए जा सकते हैं, इसके बारे में कोई रुकावट इसमें नहीं की गई। मैं यह नहीं जानना चाहता हूँ कि एक तरफ आप कहते हैं कि स्वतंत्र चुनाव हो और एक सही जनमत का चित्र सामने आए, परंतु जब इस तरह का खर्चा होगा और उसके लिए कोई रोक नहीं होगी तो कैसे सही जनतंत्र और जनमत इस देश में स्थापित हो सकेगा? यह मेरी समझ में नहीं आता। बड़े बड़े उद्योगपतियों टिकट पाते हैं। अगर बड़े बड़े उद्योगपति और राजा महाराजा जैसे लोग लोकसभा में आकर देश के भविष्य का फैसला करेंगे तो फिर इस देश का अनर्थ ही होने वाला है और कुछ नहीं हो सकता। एक तरफ तो सरकार समाजवादी होने की बात कहती है और दूसरी तरफ उसके जो काम हैं उनको देखने से यह साफ नज़र आता है कि सरकार किस दिशा में जा रही है।
बड़े बड़े उद्योगपति जो पैसा खर्च करते हैं, उनके बल पर चुनाव लड़ा जाता है। भाइयों, मुझे आज यहाँ आप सबके बीच आने में बहुत प्रसन्नता हुई। केरल अपने सुंदर नज़ारों की वजह से इतनी मनोहर जगह है कि मैं बार बार यहाँ आना पसंद करता हूँ। मेयर महोदय, आप जो मेरा मान सत्कार किया है, जो सुंदर शब्द अपने नागरिक अभिनंदन में मेरे बारे में कहे हैं, उनके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूँ। केरल ने भारत की सांस्कृतिक एकता में बहुमूल्य और बहुमुखी योगदान दिया है। केरल का इतिहास समन्वय समा लेने और मानव गतिविधि के हर पहलू में पुरानी परंपराओं एवं नए मूल्यों के मिलाप की कहानी है। भारतीय परंपराओं की मुख्य विशेषता अनेकता में एकता केरल के रोजमर्रा के जीवन में स्पष्ट नजर आती है। केरल के स्वाभाविक सांस्कृतिक समन्वय और एकता को आदि शंकराचार्य की शिक्षा में मुख्य तौर पर व्यक्त किया गया। उन पुराने दिनों में जिन्होंने देश के चारों कोने में पैदल यात्रा की और भारत के लोगों को सांस्कृतिक एकता का संदेश दिया और भारत की सांस्कृतिक एकीकरण की नींव डाली, वह आज भी मौजूद है और मजबूत बनाई जा रही है। केरल देश की प्रगति में आगे आ रहा है। मैंने केरल के उद्यमी लोगों की हमेशा प्रशंसा की है। उन्होंने देश के सब भागों में, बल्कि दुनिया के लगभग सब हिस्सों में और लगभग हर किस्म के कामों में लगे देखा जा सकता है। यह ज़्यादातर इस कारण से हुआ है क्योंकि इस राज्य में शिक्षित लोगों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। केरल ने स्वतंत्रता के बाद काफ़ी उन्नति की है। हमारे देश की आर्थिक स्थिति में केरल का योगदान महत्वपूर्ण है। आपके कई उत्पाद विदेशी मुद्रा कमा रहे हैं। मुझे बताया गया है कि हाल के वर्षों में बाहर से आने वाला पैसा कई गुना हो गया है, जिससे केरल की दौलत बढ़ी है। इस तरह जो लोग देश की आर्थिक प्रगति में भी आगे हैं। पिछले वर्षों में भारत ने आर्थिक क्षेत्र में तेजी से कदम बढ़ाया है। कृषि और उद्योग दोनों में आत्मनिर्भरता प्रदान करने के लिए पक्की नींव डाल दी गई है। प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में हमारा देश दुनिया में अग्रिम है। मैं सभी लोगों से अपील करता हूँ कि वे गरीबी, भूख, बीमारी और अज्ञानता को दूर करने के महान राष्ट्रीय अभियान में भाग लेंगे। मेयर साहब और नगर निगम के सदस्यों ने आज मुझे जो सम्मान दिया है, उसके लिए मैं उन्हें धन्यवाद देता हूँ। भाइयों, मुझे यहाँ आकर केरल विधानसभा के रजत जयंती समारोह में शामिल होने से प्रसन्नता हो रही है। मैं जानता हूँ कि केरल के लोगों के लिए यह बहुत महत्वपूर्ण अवसर है। किसी भी सामाजिक या राजनीतिक प्रणाली का आकलन करने के लिए 25 वर्ष का समय बहुत कम दिखाई देगा, परंतु केरल के लोग समय के बदलते रंग के साथ अपने आप को ढालने में बहुत चुस्त हैं।
अतः मैं समझता हूँ कि इस प्रकार का समारोह एक विशेष महत्व रखता है। केरल के सुंदर हरे भरे नज़ारों ने मेरा मन मोह लिया है और मेरे लिए इस राज्य में आना हमेशा खुशी की बात होती है। केरल की सुंदरता में पर्वतों, नदियों और समुद्र का एक अनुपम सामंजस्य तथा निखार है। केरल के पर्यटक स्थलों को आंतरिक अंतर्राष्ट्रीय ख्यातियाँ भी मिल चुकी हैं और वह दुनिया भर के यात्रियों को आकर्षित कर रही हैं। केरल की अपनी एक संस्कृति है। यह पुरानी रीतियों और नए आदर्शों के समन्वय से पैदा हुई है। अपनी विचित्र भौगोलिक स्थिति से ये इस राज्य का एक पृथक ही जीवन मार्ग और दृष्टिकोण है। केरल का भारत के दूसरे हिस्सों में रहने वाले लोगों के साथ गहरा संपर्क है। कई जातियों और लोगों ने समुद्र और पहाड़ों को पार करके केरल की धरती पर पांव रखा और यहाँ के वासियों के साथ राजनीतिक और धार्मिक संबंध स्थापित किए। केरल की संस्कृति की संपन्नता, विविधता और अनेकता का यही कारण है। केरल का सांस्कृतिक स्वरूप बहुत ही गौरवमय है और इस राज्य के लोगों की लगन ने इन्हें मानवीय गतिविधियों के कई क्षेत्र में सफलता के शिखरों में पहुंचाने में मदद की है। हालांकि केरल राज्य हम जैसा हम जानते हैं 1956 में स्थापित हुआ। केरल के लोग भारत की स्वतंत्रता से पहले ही प्रजातांत्रिक संस्थाओं के बारे में जानते थे और उन्होंने प्रतिनिधि सरकार का अनुभव था। स्वतंत्रता के बाद शिक्षा के ऊंचे स्तरों के कारण राजनीतिक विकास की प्रक्रिया में तेजी आई। कई राजनीतिक दल होने के कारण राज्य की राष्ट्र की समस्याओं के बारे में अपना अपना सैद्धांतिक दृष्टिकोण है। केरल इस बात पर गर्व कर सकता है कि उसने संसदीय सरकार को बहुमूल्य योगदान दिया है। भाइयों, क्योंकि आप लोग अपनी असेंबली की रजत जयंती मना रहे हैं, इसलिए मैं समझता हूं कि मुझे इस माननीय संस्थान के बारे में कुछ शब्द कहने चाहिए। स्टॉप। दोस्तों, ये था 160 शब्द प्रति मिनट की गति से डिक्टेशन लिखा है आपने, तो इसको ट्रांसक्रिप्ट कीजिएगा। अगर आप हमारे अभी तक telegram group से जुड़े नहीं हैं, जो parliament reporter के लिए स्पेशल है, तो उसकी लिंक नीचे प्रोवाइड है, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। और हमारी और वीडियोस को अगर आप देखते चाहते हैं तो आप हमारी Playlist में जाके देख सकते हैं, आपको वहाँ सारी वीडियोस मिल जाएंगी। Thank you so much. Please channel को subscribe जरूर कर लीजिएगा और शेयर जरूर कीजिए अपने दोस्त में। Thank you.